विश्व हिंदू परिषद का मैंने समर्थन किया है, मोदी सरकार का मैंने समर्थन किया है, लेकिन समर्थन का ये अर्थ नहीं होता है कि हमारे समर्थन को हमारी कमजोरी समझा जाए, हमारे तीर्थों को छीन लिया जाए। इस बार ऐसा आंदोलन करो कि सम्मेद शिखर तो हमारा होगा, और वक्त पड़े तो गिरनार भी वापस लेंगे और ऋषभदेव केसरिया भी वापस लेंगे, हमारे तीर्थ हमें वापस लौटाए जाएं। देखो नौजवानों, अपने धर्म पे इल्जाम ना आए कि वक्त पड़ा तो तीर्थों के लिए अपने लोग काम ना आए। ध्यान रखना, ये इल्जाम हमारे सिर पर नहीं आना चाहिए। ये सिद्धों की आवाज है, ये अरिहंतों की आवाज है, ये संतों की आवाज है। ध्यान रखिए। आपसे मेरा इतना ही निवेदन है। अब गलियों में, रास्तों में, नासिक में भी बहुत बड़ी रैली निकाली गई सम्मेद शिखर की रक्षा के लिए। मैं चाहता हूं कि अब रैलियों की जरूरत नहीं है। पूरे हिंदुस्तान की समाज मीडिया से कहा जाता है इसको दिया जाए, तो मालूम मीडिया क्या बोलता है? मीडिया से एक सहारनपुर के व्यक्ति ने पूछा कि आप क्यों नहीं दिखा रहे हैं मीडिया पर, लाखों लोग सड़कों पर उतर रहे हैं। वो कह रहे कोई मेजर मूवमेंट नहीं है, हम इसको नहीं दिखा सकते हैं, हमारे तीर्थ मेजर मूवमेंट नहीं है। क्या चाहता है ये देश, क्या चाहती है सरकार? मेजर मूवमेंट कब बनेगा? तब बनेगा जब हम पटरियां उखाड़ना प्रारंभ करेंगे। मेजर मूवमेंट कब बनेगा? जब हम आत्मदाह करना शुरू करेंगे। कब बनेगा ये मेजर मूवमेंट? दिन भर दुनिया भर की डिबेट चैनलों पर दिखाते रहते हो और आज सम्मेद शिखर के लिए सारा मीडिया चुपची साध करके बैठा हुआ है। मैं आपसे इतना ही निवेदन करता हूं, सरकार तक हमारी आवाज पहुंचना चाहिए। ध्यान रखना, मंदिर टूटता है किसी हिंदू का, हमारा दिल दुखता है। ध्यान रखिए, आपसे निवेदन, राम सेतु पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हुआ, हमने उस पर गरज करके गर्जना की कि राम सेतु सदियों से था और रहेगा। ध्यान रखिए, आज सब चुप क्यों हैं, आज सब शांत क्यों हैं? मैं चाहता हूं हमारी समाज की तीर्थ क्षेत्र कमेटी जो पूरे सौ साल से इस देश में चल रही है, धर्म संरक्षणी महासभा, श्वेतांबर महासभा, स्थानक वाली महासभा, तेरा पंथ महासभा, सबको एक होकर के अगुवाई करना पड़ेगा, सबको एकता का परिचय देना पड़ेगा। पंथ भूल जाओ, भेद भूल जाओ, पूजन पद्धति भूल जाओ, सम्मेद शिखर को याद रखो बस। सम्मेद शिखर तीर्थ हमें प्राणों से भी प्यारा होता है। अब सरकार ने यही नहीं सुना तो सम्मेद शिखर बलिदान मांगता है। हम किसी की जान नहीं लेंगे, लेकिन निकलंक और अकलंक की तरह अपनी जान कुर्बान कर देंगे। मैं चाहता हूं ऐसा दिन मुकर्रर किया जाए, ऐसा समय मुकर्रर किया जाए, तीर्थ क्षेत्र रक्षा कमेटी उसकी अगुवाई करे, धर्म संरक्षणी महासभा उसकी अगुवाई करे, आगे बढ़े और आगे बढ़ करके एक तारीख ऐसी बुक करे, एक ही मुकर्रर करे एक तारीख कोई भी, और बैठ करके निर्णय ले। अब गलियों में, चौराहों पर, सड़कों पर रैलियां निकालने से कुछ नहीं होने वाला।
अब पूरे हिंदुस्तान की समाज को सम्मेद शिखर की तरफ कूच करना चाहिए। हजारों लाखों लोग दिल्ली में धरना देके क्या कर लोगे, नासिक में धरना देके क्या कर लोगे, गुजरात में धरना देके क्या कर लोगे? धरना देना है और आंदोलन करना है। सम्मेद शिखर की तलेटी मधुबन में पहुंचिए, लाखों का जनसैलाब इकट्ठा होना चाहिए और वक्त पड़े तो हम संत भी सम्मेद शिखर की तरफ कूच करने को तैयार हो जाएंगे, लेकिन सम्मेद शिखर जाने नहीं देंगे, सम्मेद शिखर को पर्यटक स्थल नहीं बनने देंगे। चाहे झारखंड सरकार हो, चाहे दिल्ली में बैठी केंद्र की सरकार हो, सबको सावचेत होना पड़ेगा। ध्यान रखिए, ये मत सोचो कि हमारे पास हथियार नहीं है, हमारे पास शस्त्र नहीं है। हम ना शस्त्र उठाएंगे ना हथियार उठाएंगे। अहिंसा की ताकत तो वो ताकत होती है, हजारों वर्षों से बैठे हुए विदेशी आक्रांताओं को महात्मा गांधी अहिंसा की डोर पर बलकार दिया करते हैं। अंग्रेजों को भारत छोड़ करके भागना पड़ता है। एक बात याद रखिए, जब तक जैन समाज शांत है, शांत है, एक ही मेरा निवेदन है, भगवान महावीर की अहिंसा किसी कायर और नपुंसक की अहिंसा नहीं है। भगवान महावीर ने इन जैनियों को ताकत दी है कि कभी भी चींटी की हत्या मत करना, लेकिन तुम्हारे धर्मायतन पर कोई हाथ उठाए तो अपने तलवार हाथ में लेने की जरूरत हो तो वह भी ले लेना चाहिए। माला पकड़ने वाले हाथ कभी भी भाला पकड़ सकते हैं, ध्यान रखिए। आपसे मेरा निवेदन है, समाज की अहिंसा को ललकारा नहीं जाना चाहिए, समाज के धैर्य को ललकारा नहीं जाना चाहिए। एक बात याद रखें, हम विरोधी हिंसा के त्यागी नहीं हुआ करते हैं। हम वो लोग हैं अहिंसा के लिए जीते हैं, अहिंसा के लिए मरते हैं। मैं चाहता हूं जितनी भी स्वयंसेवी संस्थाएं हैं, चाहे वह महासभा हो, चाहे महासमिति हो, जितनी भी स्वयंसेवी संस्थाएं हैं, चाहे परिषद हो, विद्युत परिषद हो, चाहे पुलक जन चेतना मंच के दस हजार लोग हों, सबको एक, सब युवाओं को एक होकर अब जैन सेना, जैन आर्मी बनाने का वक्त आ चुका है। सम्मेद शिखर की रक्षा के लिए हमें आगे तलवार उठाना पड़े उठाएंगे, शस्त्र उठाना पड़े उठाएंगे, लेकिन सम्मेद शिखर अपने हाथ से जाने नहीं देंगे। गिरनार का घाव भरा नहीं है अभी हमारा, रेशब केशव देव केसरिया का घाव हमारा भरा नहीं है अभी। एक नया घाव सम्मेद शिखर का मिल रहा है। इस बार ऐसा आंदोलन करो कि सम्मेद शिखर तो हमारा होगा, और वक्त पड़े तो गिरनार भी वापस लेंगे और ऋषभदेव केसरिया भी वापस लेंगे, हमारे तीर्थ हमें वापस लौटाए जाएं। ध्यान रखिए, ये जैन समाज की ताकत दिखाने का समय आ चुका है। चुप नहीं बैठना है, तैयार रहना है सबको। ये सब महासमिति वगैरह आगे आकर के एक तारीख मुकर्रर कर दीजिए और पूरे हजारों लाखों जैनियों को रेल भरो या जेल भरो, सम्मेद शिखर बचाना हमारा काम हुआ करता है, सम्मेद शिखर की रक्षा करना हमारा, हम नहीं कर पाए तो इस सिद्ध क्षेत्र में बैठने का हमको अधिकार भी नहीं हुआ करता है। ध्यान रखिए, तीर्थंकर हमारे पास नहीं है, लेकिन एक बात याद रखना, तीर्थंकर भले ना हो लेकिन तीर्थंकर के भक्त आज भी जिंदा है। और जब तक एक भी जैनी जिंदा है, वक्त पड़ेगा एक एक की कुर्बानी देना पड़े तो देंगे, लेकिन सम्मेद शिखर हाथ से नहीं जाने देंगे, उसके लिए प्राणपण से समर्पित रहेंगे। क्या बिगाड़ा इन तीर्थों ने, क्या किया तुम्हारा? क्यों हमारे तीर्थों के साथ खिलवाड़ होता है? क्यों हमारे तीर्थों के साथ ये षड्यंत्र दुष्चक्र रचे जाते हैं? तुमको पर्यटक स्थल बनाना है, हजारों पहाड़ हैं, जाओ बनाओ, अपने अपने स्थानों में बनाओ। सरकार में यदि ताकत है, एक नहीं सौ सौ वृंदावन गार्डन बना दो, हमको उससे कोई परहेज नहीं हुआ करता है। पहाड़ की बात होती तो पुलक सागर कुछ नहीं बोलता। हाँ, जैन समाज में इतनी ताकत है, एक नहीं दस दस पहाड़ खरीद सकते हैं, ध्यान रखिए, दस दस हजार तीर्थ बना सकते हैं। हम तीर्थ नए बना सकते हैं, लेकिन पीड़ा तीर्थ की नहीं है, पीड़ा पहाड़ की नहीं है। पीड़ा यदि है, हम दस सम्मेद शिखर बना लेंगे, लेकिन चौबीस तीर्थंकर में से बीस को मोक्ष कहां से दिला पाएंगे? लड़ाई किसी पर्वत की नहीं, लड़ाई किसी मिट्टी के टुकड़े की नहीं है, किसी भूखंड की लड़ाई नहीं, हमारे तीर्थंकरों की निर्वाण भूमि की लड़ाई है जो हम सबको लड़ना है। अपनी बेटियों को, अपने बच्चों को, अपने युवाओं को बोलो कि जब तक सम्मेद शिखर ना बचे, माला छोड़ो, वक्त पड़े तो भाला उठाने की ताकत अपने हाथ में रखिए, आगे बढ़िए, तीर्थों को बचाने का प्रयास करिए। यही संदेश मैं यहां से दे रहा हूं। आज पहला दिन है, पहली दिन में इतनी, इसलिए सब बातें बोल रहा हूं कि हमारे जीवन में समाज को हमें जागृत करने का प्रयास करना है। जब तक केंद्र सरकार ये वापस नहीं लेती है अपना मुद्दा, जब तक राज्य सरकार वापस नहीं लेती है, ध्यान रखना, आपसे निवेदन करूंगा, समाज को जागना पड़ेगा। आज कल पता चला है कि झारखंड सरकार ने पुलिस व्यवस्था वहां पर लगा दी है, सारी व्यवस्था। आज सम्मेद शिखर के साथ ऐसा हो रहा है, कोई देश का मंत्री नहीं बोल रहा है, कोई सांसद नहीं बोल रहा है, कोई विधायक नहीं बोल रहा है। लगता है ये बहुत बड़ा षड्यंत्र जैनियों के साथ हो रहा है। मैं कहता हूं, यदि इस सरकार ने ये प्रस्ताव वापस नहीं लिया तो हर जैन देश का, चाहे किसी भी संप्रदाय का जैनी आदमी हो, किसी भी पंथ का जैनी हो, ऐसी सरकार का बहिष्कार करेंगे। ऐसी सरकार को नोट, वोट और सपोर्ट देने का हम प्रयास नहीं करेंगे जो हमारी आस्थाओं से खिलवाड़ कर। क्या दिया इतने दिन में इन्होंने? हमने कभी अपने लिए मकान नहीं मांगा, हमने कभी अपने बच्चों के लिए फीस नहीं मांगी सरकार से, हमने कभी सरकार के आगे कटोरा लेकर भीख नहीं मांगी है, और आज भी हम भीख नहीं मांग रहे हैं। सम्मेद शिखर हमारा अधिकार है, वह था, है और हमेशा रहेगा। हम कोई उनसे नहीं कह रहे कि हमें भीख में सम्मेद शिखर दो, लेकिन जिस तरह से लूटपाट वहां मचा रखी है, जिस तरह से उसकी पवित्रता को नष्ट किया जा रहा है, वह जैन समाज कभी बर्दाश्त करने वाला नहीं है। यही संदेश लेकर के इस नासिक के गजपंथा तीर्थ से मैं अपनी आवाज पूरे देश में पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं, जन जन में पहुंचाने का प्रयास करना हूं। अब की बार यदि नहीं जागे तो जो गिरनार का हाल हुआ वही सम्मेद शिखर का हाल होगा। फिर हमारे छोटे छोटे तीर्थ भी नहीं बचेंगे, कुछ नहीं बचेगा। बाहरे सरकार समझ नहीं आती है, अरबों रुपए लगा कर कहीं मंदिर बनाते हैं, कहीं मंदिर गिराते हैं, इनकी नीयत कुछ समझ में नहीं आती है। गिरनार का मुद्दा हुआ, मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का समर्थक हूं, मैंने हमेशा उनका समर्थन किया है, विश्व हिंदू परिषद का मैंने समर्थन किया है, मोदी सरकार का मैंने समर्थन किया है, लेकिन समर्थन का ये अर्थ नहीं होता है कि हमारे समर्थन को हमारी कमजोरी समझा जाए, हमारे तीर्थों को छीन लिया जाए। ध्यान रखना, हम वो लोग हैं, हम उस जैन समाज में जीने वाले लोग हैं, हम कोई बाहर से दूसरे मुल्क से आया हुआ धर्म थोड़ी है हमारा, पड़ोस से आया हुआ धर्म थोड़ी है हमारा। हमारा धर्म भारत का धर्म है। भारत नाम यदि देश को मिला है तो ऋषभ पुत्र भरत से इस देश को भारत नाम की प्राप्ति। हम कोई बाहर से आए हुए धर्म नहीं है, हम कोई लुटेरे नहीं हैं, हम शांति में जीने वाले लोग हैं, हम अहिंसा और करुणा में जीने वाले लोग हैं। ध्यान रखना, इस देश को जैन समाज ने यदि कुछ दिया है तो पूरी दुनिया में एक ही नारा दिया है, जियो और जीने दो, अहिंसा परमो धर्म। ये नारा विश्व में गूंज रहा है, तो जैनों की देन हुआ करती है। ध्यान रखना। आपसे निवेदन है, आग्रह है, विशेष बातें फिर कभी आपसे करूंगा, समय हो रहा है, लेकिन तैयार रहना है, वक्त पड़े तो हमें आगे आना है। देखो नौजवानों, अपने धर्म पे इल्जाम ना आए कि वक्त पड़ा तो तीर्थों के लिए अपने लोग काम ना आए। ध्यान रखना, ये इल्जाम हमारे सिर पर नहीं आना चाहिए।